जैन दोस्तों स्वागत एक बाद फिर सा मारे यूटीब चैनल इंडियन फिजिकल एकेटमी में दोस्तों अभी एंप बुलिस के एकजाम चल रहे हैं 17 फरुरी के एंप बुलिस के एकजाम खत्म होने वाली उसके बाद सभी लोगों को टाउटेस और फिजिकल कब तक स्टार हो जाएगा उसके बाद जिन लोगों को इंदोर फिजिकल के लिए सेंटर मिलेगा तो आज हम यहां पर खड़े हुए मुसा खड़ी जो पीटी सी सेंटर है यहां पर आपको दिखाएंगे यहां पर देख सकते हो अंदर यह आपको पासिंग आउट परेड जहां पर होता ह केसा है आप यहां पर नंगे पेर दोड़ सकते हैं जूते पेन के आपको दोड़ना सारी चीज़ इस वीडियो को माध्याम सम्थ क्लियर करने हुआ ले हैं तो सबसे पहली चीज़ 400 मिटर का एक ट्रेक है पूरा ट्रेक आप दिखा दी लोगी यह ट्रेक आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा ट्रेक बना हुआ है अभी तो इसी ग्राउंड को उपर आपको फिजिकल देना है MP पूलिस के बच्चे जो भी क्वालिफाय करेंगे जिनको इंदोर के अंदर सेंटर मिलेगा इसी ग्राउंड पर उनका फिजिकल होने वा अच्छा बना हुआ है जब आपका फिजिकल होगा तब और अच्छे तरीके से आपर तैयारी की जाएगी बहुत अच्छा ट्रेक बनाकर आपको देंगे तो फिजिकल की बात है जिन लोगों को इंदोर सेंटर मिलेगा उनको यही पर फिजिकल देना है तो आप इसी एसे ह प्रेक का ट्रेक हो और दो राउंड आपको यहाँ पर लगाना है जो आपके टाइम है दो मेट पैतालिस सेकंड के लिए तो आपको 400 मिटर के ट्रेक पर त्यारी करना है और आपको यहां पर आप जैसे भी दोड़ना चाहें दोड़ सकते हैं आप जूते पेंके दोड़ना चाहेंगे जूते पेंके दोड़ सकते हैं बीना जूतों को आप दोड़ सकते हैं त्रेक आपको दिखा दिया है बाकी और हम थोड़ा सा आगे चल के देख अपको रदी पेहने का सपना है से एकार होने वाला तो इसलिए मैं आपको हर квिडИ बोलने वाला हूं कि आप फिजिकल की त्यारी स्टॉट कर दीजी기에 ज्यादा समय नहीं है यूग जल्द आपको फिजिकल होने वाला जैसे 17 अर्छ के दिन आपको rental होगा उसके बाद आपको रिजल्ट आजाएगा मार्च के अंदर और अप्रेल या मई से आपको फिजिकल स्टाट हो जाएगा तो ज्यादा समय नहीं है क्योंकि बहुत तरह लोगों बहुत ज्यादा किसी को नोकनी किसी को चैस्ट नहीं है तो सारी चीज आपको प्रिपेर करने हम थोड़ा सा ताकि आप अपने लक्ष तक पहुंचे और जो अपना वर्दी पहनने का सपना है वो साकार हो तो ग्राउंड आप देख लीजिए सारी जगा अच्छा बना हुआ है और जब आप फिजिकल यहां पर देने आएंगे तो यह और भी बहुत अच्छे तरीके से त्यार ही आपर क कर दिया जाएगा तो आपको किसी प्रकार की दिफकत नहीं होगी यह पूरा ट्रेनिंग सेंटर बना हुआ है तो इसी ग्राउंड पर होगी जो आप देखते हैं पीछे इसके पीछे बना हुआ है अभी थोड़ा साम उसको भी दिखाएंगे आपको चलते हैं उस ग्राउं पर ही आप फिजिकल की तेहरी करें तो ज्यादा आपको बेनेफिट मिलेगा बजाएं आप रोड रनिंग या लोंग ग्राउंड को उपर करेंगे अपना टाइमिंग मैनेज करके रखें और 400 मिटर के ट्रेक पर ही आप ट्रेनिंग करें बाकि और बढ़ते आगे कुछ ची कि आप बनने वाले हैं जब यहां पर आपके परेड होगी यह पासिंग और परेड का ग्राउंड उसके साइड में आपका ट्रेक बना हुआ जहां पर आपका फिजिकल होगा तो इसे ही आप तयारी करें प्रोपर 400 मिटर पर तो आसानी साब का फिजिकल निकलेगा बाकि ल लाइक कीजिए सेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लिए ताकि नेक्स्ट यूडियो अपडेट तुरंत आप तक पहुंचे जैए